Hello students, welcome to the CM classes. Students, today we are going to start a new GK topic. यूँ कहें ये जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं ये लोक प्रशासन का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण विषय है। और विषय कौन सा है कि भारत में असैनिक सेवाओं की भर्ती। कि भारत में जो जो सेवाएँ हैं वो दो प्रकार की हैं। कौन कौन सी? एक सैनिक सेवाएँ होती हैं और दूसरी कौन सी होती हैं? असैनिक सेवाएँ। क्योंकि हमारा जो चैप्टर है वो असैनिक सेवाओं की भर्ती का है, इसलिए हम क्या करेंगे कि इन असैनिक सेवाओं की भर्ती के बारे में पढ़ेंगे। Let's start the topic. प्रशासन में कर्मचारियों की भर्ती का बड़ा ही महत्व है, क्योंकि प्रशासन की सफलता, उसका कार्य संचालन और उसका प्रबंध योग्य और कुशल लोक सेवकों पर निर्भर करता है। अगर यूँ कहें कि जो भर्ती है वह शक्तिशाली लोक सेवा की कुंजी है। अन्य शब्दों में ये कहा जा सकता है कि प्रशासन की सफलता और उसकी असफलता योग्य और कुशल लोक सेवकों पर निर्भर करती है। अगर प्रशासन में भर्ती किए गए कर्मचारी योग्य और कुशल नहीं है तो प्रशासन ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकता। और इसके विषय में क्या कहा गया है, मिस्टर स्टोल ने क्या कहा है इसके अर्थ के अंतर्गत कि भर्ती क्या है, कि भर्ती संपूर्ण लोक कर्मचारियों के ढांचे की आधारशिला है। मतलब यह है कि अगर किसी मकान की जो नींव है अगर वो मजबूत नहीं है तो मकान ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकता। उसी प्रकार किसी भी प्रशासन के सफल संचालन के लिए उनके कर्मचारियों का योग्य और कुशल होना बहुत जरूरी है। इसके अर्थ के विषय में ये कहा जाता है कि भर्ती का सीधा साधा अर्थ ये है कि विभिन्न प्रकार की सरकारी नौकरियों के लिए उपयुक्त और योग्य कर्मचारियों को खोजना ही क्या कहलाता है, भर्ती कहलाता है। अन्य शब्दों में ये भी कहा जा सकता है कि कुछ लोग ये कहते हैं कि भर्ती के लिए जो परीक्षाएँ आयोजित की जाती हैं वही क्या है, भर्ती है। लेकिन भर्ती का ये अर्थ क्या है, बिल्कुल संकुचित है। इसके विषय में प्रोफेसर एल डी वाइट हुए हैं, उन्होंने बहुत अच्छी परिभाषा दी है। वो ये कहते हैं क्या कि विभिन्न प्रकार की प्रशासनिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर योग्य और कुशल व्यक्तियों को आकर्षित करना ही क्या कहलाता है, भर्ती कहलाता है। कहने का अभिप्राय ये है कि किसी भी प्रशासन के सफल संचालन के लिए योग्य और कुशल व्यक्तियों को अपनी ओर आकर्षित करना ही क्या कहलाता है, भर्ती कहलाता है। अब हम करेंगे भर्ती की अवधारणा। जो भर्ती की अवधारणा है इसको हम एग्जाम्पल से करेंगे। पहले वो एग्जाम्पल क्या है, जैसे क्या है कि ये एक गिलास है, ओके, इस गिलास के अंदर क्या चीज़ है, ये कुछ पानी भरा है, कुछ लोग क्या कहेंगे कि ये जो गिलास पानी का है ये आधा पानी से भरा हुआ है, और कुछ लोग क्या कहेंगे कि ये गिलास क्या है, आधा पानी से खाली है। बात दोनों सही है, लेकिन देखने का नजरिया अलग-अलग है। उसी प्रकार भर्ती की क्या है, दो अवधारणाएँ हैं, इसके दो कंसेप्ट हैं। वो कंसेप्ट क्या है, एक तो भर्ती की कौन सी है, नेगेटिव कंसेप्ट है, मतलब इसका नकारात्मक अवधारणा है, जो कि मैंने बताया कि आधा पानी से खाली है। और दूसरी कौन सी है, भर्ती की सकारात्मक अवधारणा, मतलब पॉजिटिव कंसेप्ट ऑफ रिक्रूटमेंट। इसका अर्थ क्या है, एग्जाम्पल दिया था कि आधा पानी से भरा हुआ है। अब इसका हम विस्तार से अध्ययन करेंगे कि भर्ती की नकारात्मक अवधारणा क्या होती है। क्या कि इसके अंतर्गत धूर्त और अयोग्य व्यक्तियों को क्या संगठन से बाहर रखने का प्रयास किया जाता है। अगर हम ये कहें कि क्या कि इसके अंतर्गत व्यक्तियों के गुणों को जांचने से पहले ही उसके अवगुणों को ढूंढा जाता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि पहले जो भर्ती होती थी वो लूट प्रणाली पर आधारित होती थी और जो शासक होता था या सत्ताधीश होता था वो अपने निजी लोगों को, अपने परिचितों को नौकरी दे दिया करते थे, चाहे वो योग्य हो चाहे ना हो। और इसके बाद क्या हुआ कि इस लूट प्रणाली के बाद योग्यता के आधार पर भर्ती की शुरुआत हुई। ओके, और चूंकि भारत में क्या है, चूंकि भारत में बेरोजगारों की संख्या क्या है, मतलब बेरोजगारी भारत में बहुत ज़्यादा है, बेरोजगारी इसके अंतर्गत क्या चीज़ है, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है। और इसके इस बेरोजगारी के कारण भारत में भर्ती की नकारात्मक अवधारणा दिखाई देती है। कई बार आप देखते हैं कि भर्ती के लिए जो विज्ञापन जारी किया जाता है उसमें एक शर्त रख दी जाती है कि 50% से कम अंक वाले जो उम्मीदवार हैं वो आवेदन ना करें। तो यहाँ यह बात स्पष्ट हो जाती है कि यह सोच कौन सी है, नकारात्मक, भर्ती की नकारात्मक सोच है। अब हम क्या कर रहे हैं, भर्ती की नकारात्मक अवधारणा, कि भर्ती की नकारात्मक अवधारणा क्या होती है, भर्ती सॉरी भर्ती की सकारात्मक अवधारणा, ये भर्ती की सकारात्मक अवधारणा क्या होती है, नाम से स्पष्ट है। इसके अंतर्गत भर्ती करने वाली संस्था या चयनकर्ता क्या करते हैं, केवल योग्य और कुशल अनुभवी व्यक्तियों को ही सेवा में आकर्षित करने का प्रयास करते हैं। वर्तमान में क्या है, वर्तमान समय में भर्ती के सकारात्मक अवधारणा को ज्यादा समर्थन प्राप्त हुआ है। और भर्ती की इस सकारात्मक अवधारणा के लिए क्या चीज है, इसको लागू करने के लिए कई बातों का ध्यान में रखा जाता है। वो बातें कौन सी हैं, वो बातें ये हैं कि बड़े ही जो विज्ञापन दिया जाता है भर्ती के लिए वो कैसा होना चाहिए, बड़ा ही आकर्षक वो व्यापन, विज्ञापन होना चाहिए। और इसके लिए योग्यता जांचने की जो विधियाँ हैं वो बड़े ही वैज्ञानिक और अच्छे परीक्षण से किया जाना चाहिए। और योग्यता का जो निर्धारण है वो कैसा होना चाहिए, वो उनकी विशेषताओं को ध्यान में रखकर किया जा सकता है। कहने का मतलब ये है कि भर्ती की जो सकारात्मक अवधारणा है इसको ज़्यादा महत्व देकर संगठन की क्या की जा सकती है, कार्यकुशलता बढ़ाई जा सकती है। लेकिन आज के आधुनिक युग में लोक सेवाओं की जो भर्ती है उसमें भर्ती की सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही प्रकार की अवधारणाएँ देखने को मिलती हैं। हालाँकि दोनों अवधारणाएँ हैं, सकारात्मक अवधारणा भी है और भर्ती की कौन सी है, नकारात्मक अवधारणा भी है, लेकिन फिर भी क्या चीज़ दोनों का उद्देश्य क्या है, दोनों का उद्देश्य बिल्कुल एक ही है। और वो उद्देश्य क्या है कि संगठन में योग्य कर्मचारियों को ढूंढना।
वेल स्टूडेंट्स, आज का हमारा जीके का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे के भाग के साथ। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपने आसपास सफाई बनाए रखें। जय हिंद।